Hello friends, welcome back to our YouTube channel. स्वागत है आपका एप्लीकेशंस ऑफ TRIGONOMETRY की एक और वीडियो में, जो ये इस लेसन की लास्ट वीडियो होने वाली है, इस चैप्टर की लास्ट वीडियो होने वाली है, त्रिकोणमिति का अनुप्रयोग। और इसके बाद मुझे लगता है कि इस चैप्टर में जितने भी आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे मैंने सभी आपके पूरे करा दिए, ठीक है। तो चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम क्वेश्चन पढ़ लेते हैं क्या दिया गया है, ठीक हो गया। From the top of a 7 metre high building the angle of elevation the top of a cable tower is 60 degree and the angle of depression to its foot is 45 degree, determine the height of the tower. अब जो ये इंग्लिश में मंत्र पढ़ा, अब इसको हिंदी में समझाते हैं आपको, ठीक है। सबसे पहले क्या कहा है देखो, from the top of a 7 metre high building, हम साथ साथ में इसका चित्र भी बनाते रहेंगे, जैसे जैसे क्वेश्चन पढ़ रहे हैं चित्र भी बनाते रहेंगे, ठीक हो गया दोस्तों। तो चलिए अब मैं समझाता हूँ आपको। From the top of a 7 metre high building, ये कह रहा है कि फ्रॉम द टॉप यानी कि टॉप में से, छत में से, 7 मीटर हाई बिल्डिंग की छत में से, सबसे पहले 7 मीटर लंबी एक बिल्डिंग बना देते हैं हम। ये देखो हमने ये बिल्डिंग बनाई, ठीक है। ये मान लिया एक बिल्डिंग है छोटी सी पतली सी, ये हमारी बिल्डिंग है, ठीक हो गया, जिसकी जो हमारी क्या है हाइट कितनी है, 7 मीटर, 7 मीटर, ठीक है। ये हमारी बिल्डिंग की हाइट होगी, ठीक है दोस्तों। फिर इसमें इसने क्या कहा है, the angle of elevation of the top of a cable tower, इसके यहाँ से एक केबल एंगल ऑफ एलिवेशन कह रहे हैं, एंगल ऑफ एलिवेशन मतलब ऊपर, ऊपर को एंगल, मैंने क्या कहा था कल, मैंने हर बार समझाया है एंगल ऑफ एलिवेशन। जहां पर भी आप बैठे हैं यहाँ से अपने बल्ब को देखिए, बल्ब आपकी आंखों से ऊपर है, यानी कि ऊपर को जब आप देखोगे एंगल ऑफ एलिवेशन, तो यहाँ से हमें पता चलता है कि हम यहाँ से जब ऊपर को देखेंगे यानी कि जो टावर होगा ना वो इस बिल्डिंग से बड़ा होगा। तो हम कह देते हैं कि ये है टावर, टावर को भी बना देते हैं हम पतला सा, ये हो गया हमारा टावर, ठीक हो गया दोस्तों। ये हमारा टावर है, मैं यहाँ पर नाम लिख देता हूँ, ये टावर हो गया, ठीक है, ये टावर हो गया। टावर कोई भी मान लो, पोल जो ये सिग्नल मोबाइल के होते हैं टावर, या फिर कोई से भी होते हैं ये, ठीक है। इसके टॉप से जब इसके टॉप में देख रहे हैं हम, तो इसमें इसका जो एंगल बन रहा है 60 डिग्री बन रहा है। तो मतलब जब हम इससे इसको मिला दें, ये कितना हो जाएगा हमारा 60 डिग्री, ठीक है। और इसके तले से इसके तले को भी मिला देते हैं, क्योंकि एक ही साथ जमीन, एक ही जमीन में है तो एक ही लेंथ के होंगे। और ये 7 मीटर है, तो इसी बिल्डिंग को अगर इसे चिपकाते, इसी बिल्डिंग से इधर को चिपकाएंगे तो ये इतना जो ये पोर्शन है ना, ये भी 7 मीटर हो जाएगा, ठीक है। अभी तो यहाँ तक तो सब समझ गए होंगे, ठीक है, सिंपल सी बात थी। फिर इसने लिखा and the angle of depression to its foot. अब मैंने कहा है डिप्रेशन क्या होता है। अब आपको मैं एक एग्जाम्पल बता दूं, आप जहां पर बैठे हो वहां से नीचे को देखो, अपने फर्श को देखो, ठीक है। वहां से अगर आप फर्श को देख रहे हैं, धूप सेक रहे हो तो अपनी छत को देखो, तो आपकी आंखों से जो आपके छत में जो एंगल बनेगा वो एंगल ऑफ डिप्रेशन होता है। तो यहाँ से यानी कि इससे इसके पाँव में जो एंगल बनेगा ये, ये है हमारा 45 डिग्री, ठीक है।
अब ये 45 डिग्री है तो ये वाला एंगल कितना होगा? ये भी 45 डिग्री होगा। कैसे होगा ये बताता हूँ आपको। देखो ये वाली लाइन और ये वाली लाइन आपस में पैरेलल होंगे तो आपको पता है दो पैरेलल लाइन के बीच में तो ये अल्टरनेट एंगल्स क्या होते हैं? इक्वल होते हैं। तो 45 डिग्री, ये भी 45 डिग्री हो गया, ठीक है। हम सब समझ गए। अब फिर हमको निकालना है determine the height of the tower, हमको टावर की हाइट निकालनी है। तो अगर हम, हमको देखो टावर की आधी हाइट हमें पता है, ठीक है। अगर हम इतने को एक्स मान लेते हैं, एक्स या फिर एच कुछ भी मान सकते हैं आप, ए बी सी डी, तो जब एक्स में से सात जोड़ेंगे तो टावर की हाइट आ जाएगी ना आ जाएगी? आ जाएगी, सिंपल सा है, ठीक है। तो सबसे पहले हम इस चित्र को अपने नामकरण करते हैं। पहले बिल्डिंग का नामकरण करेंगे हम, ए बी हो जाएगा, इसको नाम दे दिया हमने, इसका नामकरण करके ए बी, ठीक है। और इसको जब नामकरण दे दी किया तो इसका, इसको नाम दे दिया हमने सी डी, ठीक है। और इसकी बिल्डिंग के बीच में इसको दे दिया ई, ठीक हो गया, A B C D E ये नाम दे दिया हमने इनको, इनका नामकरण कर दिया बिल्कुल प्यार, प्यार से हमने, ठीक है। अब सबसे पहले हम लिखेंगे हमको क्या क्या चीजें दी गई हैं, ठीक है। सबसे पहले मूल, मूल मंत्र जो है हमारे क्वेश्चन को शुरू करने का वो है गिवन लिखेंगे हम सबसे पहले। गिवन क्या लिखेंगे? ए बी मतलब कि height of building, height of building Hindi में लिखेंगे बिल्डिंग की ऊंचाई, हाइट ऑफ बिल्डिंग, बिल्डिंग यानी कि इमारत की ऊंचाई। हाइट ऑफ बिल्डिंग कितनी दी है? सात मीटर, यानी कि सात मीटर कितना है? ए बी, ए बी, ठीक है, ये ठीक है हो गया। फिर और हमको क्या दिया है? एंगल ऑफ, ये एंगल ऑफ एलिवेशन दिया है, यानी कि ये ऊपर एंगल ऑफ एलिवेशन लिखता हूं पहले मैं यहाँ पर, एंगल ऑफ एलिवेशन यानी कि जो ऊपर को बन रहा है एंगल ऑफ एलिवेशन यानी कि वो है ई ए सी या फिर सी ए ई या फिर एंगल सी ए ई ले लिया हमने, कितना है? सिक्सटी डिग्री। और वहीं पर एंगल ऑफ डिप्रेशन था हमारा, एंगल ऑफ डिप्रेशन भी दिया था, नहीं दिया था हमको? देखो क्वेश्चन में 45 डिग्री दिया है। एंगल ऑफ डिप्रेशन यानी कि डी ए ई या फिर ई ए डी था, दिया था हमको ई ए डी, तो क्या हो जाएगा वो 45 डिग्री दिया था, ये सब गिवन है। तो देयरफॉर हम लिख देंगे बी डी ए बी क्या हो जाएगा हमारा, angle B D A B क्या हो जाएगा 45 डिग्री, ब्रैकेट में लिख दूंगा अल्टरनेट एंगल्स। हमने रीजन लिख दिया कि ये 45 डिग्री क्यों आ, ठीक है, अल्टरनेट, अल्टरनेट एंगल्स, ये, ये और ये अल्टरनेट एंगल्स हैं, ये हमने बता दिया, ठीक हो गया। बस हमने जो जो क्वेश्चन में हमको गिवन था अब हमने वो लिख दिया। अब हमको निकालने है टावर के, मैं यहाँ पर लिखूंगा टू फाइंड, हमको निकालना क्या है, जो क्या निकालना है हमको वो भी बताना चाहिए। टू फाइंड क्या निकालना है हमको, टावर की height, height of tower, height of tower, height of tower वैसे टोटल क्या है C D, height of tower है हमारी सी डी, यानी कि सी डी को हम C E plus E D लिख सकते हैं, नहीं बताओ, C E plus E D, C E plus E D. अब हमारा सी ई कितना है X equal to X plus E D कितना है हमारा सात, तो सी डी जो टोटल हाइट हो जाएगी एक्स प्लस सेवन, मीटर, ठीक है। पहले हम एक्स निकालेंगे, फिर एक्स जो हमारा एक्स निकलेगा ना, एक्स निकलेगा उसको साथ के हाथ जोड़ देंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, सी डी, यानी कि जो हमको निकालना है वो हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलो चलिए शुरू करते हैं हम क्वेश्चन को फटाफट। सबसे पहले देखो हम इस ट्रायंगल में लेते हैं, इन ट्रायंगल ए सी ई में ले लेते हैं, ठीक है। ए सी ई में ले लो या फिर सबसे पहले देखो नीचे वाले ट्रायंगल से शुरू करते हैं, ए बी डी। अब देखो जो इसकी हाइट होगी ना, ये जो ये लेंथ होगी, ये मान लिया मैंने, इसको मान लिया एच, ठीक है, ये एच मान लिया बेस। बिल्डिंग से उस टावर की दूरी जो होगी ना वो बी डी होगी, तो उनके टॉप की दूरी भी बराबर ही होगी, यानी कि एच। तो मैं यहाँ पर लिखता हूं, पहले क्या लिख लेता हूं, B D is equal to A E is equal to H है, ठीक है। सभी समझ गए इसको, बिल्कुल सब होशियार हैं। तो अब मैं ले लेता हूं in triangle A B D, in triangle A B D, ठीक है। ए बी डी ट्रायंगल में लेंगे, देखो ये ए बी डी ट्रायंगल में लेंगे तो यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले tan forty five degree, tan forty five degree कितना आता है, opposite upon adjacent, opposite upon adjacent, यानी कि लंब बटे आधार, ठीक हो गया दोस्तों। ये हमारा इसका फॉर्मूला आता है टेन फोर्टी फाइव का। और लंब कितना है हमारा इस ट्रायंगल में, देखो ए बी डी, इसमें देखो लंब कितना है ए बी बराबर ए बी, आधार कितना है बी डी, ठीक हो गया। अब हमें ए बी पता है कितना है सात है, देखो ना ए बी सात है हमारा, ठीक हो गया। तो हम यहाँ पे लिखेंगे टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू वन, ए बी हमारा है सात और बी डी हमारा है एच, तो जब एच को इधर ले जाएंगे तो एच इक्वल टू सात मीटर आ जाएगा, ठीक है। यानी कि बिल्डिंग और टावर के बीच की दूरी भी कितनी है हमारी सात, ये हमको पता चल गया, ठीक हो गया दोस्तों। तो ये एच हमारा ये देखो कितना आया, सात मीटर आया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब देखो अब हम इस वाले में लेंगे इन ट्रायंगल ए सी ई ले लेंगे, ठीक है। पहले मैं लिखता हूं यहाँ पर, देखो यहाँ पर लिखूंगा मैं इन ट्रायंगल ए सी ई, ठीक है। तो एक बार तो ये देखिए इन ट्रायंगल ए सी ई लिखा है मैंने जो, देखिए, ठीक है। अब देखो ए सी ई में वही लगाएंगे tan sixty, C E upon E A हो जाएगा, ठीक है, ए ई, तो फिर ये क्या हो जाएगा टेन सिक्सटी डिग्री, देखो टेन सिक्सटी डिग्री, अभी टेन का फॉर्मूला ऊपर पे लिखा है तो नीचे पे लिखने की जरूरत नहीं है हमको, तो सीधे लिख देंगे tan sixty degree equal to देखो कितना है सी ई अपॉन ए ई, ठीक है। क्या लिख देंगे हम सी ई अपॉन ए ई। अब हमें टेन सिक्सटी की वैल्यू पता है रूट थ्री और सी ई भी पता है हमें एक्स, देखो ये देखो सी ई कितना है एक्स और ए ई देखो हमने ए ई यहाँ पर से एच ले रखा था तो एच हमारा सात मीटर आया, तो ठीक है टेन सिक्सटी रूट थ्री होता है, सी ई एक्स होता है, तो ए ई कितना हो जाएगा हमारा एच यानी कि सात मीटर, ठीक हो गया। तो x equal to seven root three आ गया हमारा, सेवन रूट थ्री मीटर। देखो अब हमको फाइंड क्या करना है, हाइट ऑफ टावर करनी है फाइंड, ये देखो अब मैं यहाँ पर लिख दूँगा height of tower, height of tower क्या निकालना था हमको, x प्लस सेवन मीटर निकालना था, ठीक है। अब देखो x की वैल्यू हमारी कितनी आई है, सेवन रूट थ्री आई है, तो यहाँ पर क्या कर देंगे, x की जगह सेवन रूट थ्री लिख देंगे प्लस सेवन, बाहर से मीटर ही होगा क्योंकि हाइट मीटर में दी है, तो सेवन को कॉमन ले लो तो root three plus one metre बच गया, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर आप पेपर में ये क्वेश्चन आता है इस तरीके से करके आएँगे तो आपको पूरे नंबर से पूरे नंबर पक्का मिलेंगे, ठीक है दोस्तों। तो ये हो गया हमारा आंसर। तो चलिए हम एक और क्वेश्चन करते हैं। ये देखो ये है क्वेश्चन, पिछला क्वेश्चन सभी को समझ में आया होगा। अब अगर किसी को समझ में नहीं आया है तो comment box में जरूर से जरूर बताएँ कि आपको समझ में नहीं आया तो मैं आपको अगली वीडियो में अच्छे से समझा दूँगा, ठीक हो गया। आप लोग कमेंट नहीं करते हैं, कमेंट कीजिए, क्योंकि आप अगर आपको समझ में आ रही है तो कमेंट भी कीजिए, ठीक है। और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए और लाइक भी कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, ठीक है। और बेल आइकन भी दबाना, बेल को जो घंटी होती है उसको दबा के ऑल में कर लेना, जिससे कि सारे नोटिफिकेशन आ जाए आपके पास जल्दी से जल्दी, ठीक है। तो चलिए हम दूसरा क्वेश्चन करते हैं। तो अब देखो इसमें क्या लिखा है, The angles of elevation of the top of a tower from two points at a distance of 4 meter and 9 meter from the base of the tower and in the same straight line with it are complementary. Prove that the height of the tower is 6 meter. अब इंग्लिश का मैं पार्ट पढ़ दिया मैंने, किसको समझ में आया होगा किसको नहीं आया होगा, अब हम उसको हिंदी में समझाते हैं। देखो चित्र भी साथ साथ में बनाते रहेंगे, ठीक है। The angles of elevation of the top of a tower, ठीक है। अब एक टावर दिया है हमको, सबसे पहले हम टावर बनाएँगे। टावर, चलो ये है हमारा टावर, टावर या फिर बिल्डिंग ही टाइप की टावर ही हुआ है, चलो ठीक है। ये हमारा टावर हो गया। टावर में थोड़ा सा डिजाइन बना देते हैं हम ताकि टावर अच्छा बन जाए। देखो ये टावर हो गया हमारा ये। फिर क्या है, angle of elevation. Angle of elevation मतलब टॉप ऑफ, जब हम जमीन में खड़े हैं, ये हो गई हमारी जमीन, ये जमीन में जब यहाँ से हम यहाँ देखेंगे और दो, दो पॉइंट से देखेंगे, हम क्वेश्चन पढ़ते हैं आगे, ठीक है। Top of a tower from two points, दो पॉइंट से देखेंगे, एक पॉइंट ये हो गया, एक पॉइंट, एक पॉइंट ये हो गया, ठीक है। दो पॉइंट से जब हम इसके टॉप ऑफ टावर को देखेंगे तो 4 मीटर और 9 मीटर की दूरी पे, अब ये होगा 4 मीटर की दूरी पे ये पॉइंट। अब कोई बच्चा मेरे से ये नहीं पूछेगा कि ये वाला 4 मीटर क्यों नहीं और ये वाला 9 मीटर क्यों नहीं, क्यों? क्योंकि जो पॉइंट बिल्डिंग के पास होगा वही 4 मीटर होगा और जो बिल्डिंग से दूर होगा वही 9 मीटर होगा ना। ए, इसको ऐसे सिंपल सा एग्जांपल ले लो, जहाँ पर, जहाँ पर आप खड़े हो वहाँ से आपकी दीवार की दूरी हो सकता है 10 मीटर हो, ठीक है। अब उसी 10 मीटर के बीच में दो पॉइंट ले लो, एक से एक पॉइंट से दीवार की दूरी 5 मीटर होगी, एक से 10 मीटर होगी, तो 10 मीटर वाला होगा वो ज्यादा दूर होगा और जो 5 मीटर वाला होगा वो पास होगा दीवार के, ठीक है। वही चीज यहाँ पर मैंने करी है, सभी समझ गए होंगे। फिर इसके बाद क्या है कि and in the same straight line with it are complementary. पहले इस पॉइंट से हम दोनों को टॉप में उसको ज्वाइन कर देते हैं, क्योंकि एंगल ऑफ़ एलिवेशन बन रही है ना तो यहाँ से हम ऊपर देखेंगे, ठीक है? एक एंगल ये, एक एंगल ये। अब इसने कहा है कि जो दोनों एंगल है ना, वो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल है बल, ठीक है? स्ट्रेट लाइन में जो एंगल बनेंगे वो कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं। अब कॉम्प्लीमेंट्री एंगल कितने होते हैं? का कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स का सम होता है 90 डिग्री, ठीक है? तो अगर ये एक्स होगा तो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल ये जो है, ये 90 माइनस एक्स होगा, ठीक है? इन दोनों का सम हमको दे रखा है 90 तो जब इन दोनों को ऐड करेंगे, देखो ये x plus x ninety minus x करोगे तो एक्स एक्स कर जाएगा 90 डिग्री आ जाएगा, ठीक है? तो यहाँ पर दिया गया है विच आर कॉम्प्लीमेंट अगर यहाँ पर सप्लीमेंट्री दिया होता है तो 180 माइनस एक्स करना पड़ता है, ठीक है? सप्लीमेंट्री एंगल्स क्या होते हैं? जिनका सम 180 डिग्री होता है। कॉम्प्लीमेंट्री एंगल वो जिन जिन जब दो एंगल का सम 90 डिग्री होता है तो कॉम्प्लीमेंट्री होता है, ये आप समझ गए होंगे, ठीक है? अब हम इस चीज़ का सबसे पहले नामकरण करते हैं। टावर को दे दिया हमने ए बी नाम, ठीक है? इस बिंदु को दे दिया सी नाम और इस वाले को दे दिया डी नाम, ठीक है? ये इस चित्र का हमने नामकरण कर दिया, ठीक हो गया, ये खुश हो गया मैं भाई मेरे को नाम दे दिया कह रहा है ये, ठीक है? अब क्या करना है उसके आगे देख लेते हैं। Prove that the height of the tower is six metre. अब ये जो हमारे चित्र है तब अच्छे से खुश होगा जब ये कहेगा, जब इसकी टावर की हाइट हम छह मीटर प्रूफ कर देंगे, ठीक है? सबसे पहले हम मान लेते हैं कि टावर की हाइट एच है, एच है, ठीक है, एच है, एच मीटर है, ठीक है। हमको प्रूफ करना है इसमें कि टावर की हाइट छह मीटर है, हम बिल्कुल प्रूफ कर देंगे। सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, गिवन, गिवन लिखेंगे, ठीक है। मूल मंत्र है हमारे क्वेश्चन का, सबसे पहले लिखो गिवन, ताकि आपके क्वेश्चन करने में इजी हो, ठीक है। सबसे पहले हम गिवन लिख देंगे, हमारा बीसी है, B C is equal to कितना है ये, चार मीटर, और वैसे ही हमारा बी डी है, बी डी कितना है, नौ मीटर, ठीक है, ये बी डी नौ मीटर हो गया, ये सभी को पता है। और फिर हम लिख देंगे, हमको एंगल भी पता है, बी सी ए या फिर A C B, angle A C B is equal to कितना हो गया, एक्स डिग्री, और दूसरा एंगल हो जाएगा ए डी बी, और एंगल ए डी बी वो कितना हो जाएगा हमारा 90 minus x degree, 90 minus x degree, ठीक है। तो ये हमको हो गया, जो जो हमको गिवन है हमने लिख दिया। अब हमें जो प्रूफ करना है वो लिखेंगे। मैं यहाँ पर लिखूंगा मैं टू प्रूफ। अभी तक हमको फाइंड करना था, अब इसने कहा है कि टू प्रूफ करो। टू प्रूफ क्या करना है हमको, height of tower, height of tower is equal to six metre, ये हमको प्रूफ करना है, ठीक है। अब हम यहाँ पर सबसे पहले शुरू करेंगे प्रूफ, प्रूफ, ठीक है। प्रूफ किया हमने, क्या माना, हाइट, टावर की हाइट हम पहले एच मान लेते हैं। Let height of tower, Hindi वाले हिंदी में लिखेंगे, माना कि टावर की ऊंचाई कितनी है, x, h, h, let height of tower, height of tower बराबर कितना होगा, एच मीटर, ठीक हो गया। अब हम इस क्वेश्चन को शुरू करेंगे। सबसे पहले हम इस ट्रायंगल में लेंगे, फिर इस ट्रायंगल में लेंगे, फिर हम उसको सॉल्व करेंगे, ठीक हो गया। देखो सबसे पहले लेंगे हम in triangle A B C, ये देखो ए बी सी वही है, इस बेस और हाइपोटेन्यूज, मतलब बेस आधार और लंब, यानी कि हाइपोटेन्यूज परपेंडिकुलर अपॉन बेस के बीच में क्या रिलेशन होता है? टेन का रिलेशन होता है, मतलब opposite side upon adjacent side वो होता है टेन का। तो ये हो जाएगा टेन एक्स डिग्री क्योंकि एंगल एक्स है हमारा अपोजिट। फिर अगर मैं इस क्वेश्चन में मैं लिखता नहीं हूँ, चलो मैं लिख देता हूँ ताकि आपको ये भी आसान हो जाए। अपोजिट अपॉन एडजेसेंट, ठीक हो गया। लेकिन आपको अब ये याद करनी पड़ेगी, अपोजिट अपॉन एडजेसेंट, ठीक हो गया। अपोजिट होता है लंबवत अपॉन ये होता है आधार, ठीक हो गया दोस्तों, सभी समझ रहे होंगे, शाबाश। फिर इज इक्वल टू क्या है, लंबवत कितना है हमारा ए बी, ठीक है बच्चा लोग, ए बी, और हमारा इसका आधार कितना है बी सी, सही बच्चा लोग। टेन एक्स तो टेन एक्स ही रहेगा क्योंकि हमको इसकी वैल्यू नहीं दी है, तो हम उसको वैसे ही उतार देंगे टेन एक्स को। अब देखो ए बी कितना है, ए बी कितना है हमारा एच है, ठीक है, और हमारा बी सी कितना है चार मीटर, तो ठीक है हम ये भी लिख देंगे एच अपॉन चार, ये हमारा हो गया, ठीक है। इसको हम मान लेंगे इक्वेशन वन, समझ गए सभी लोग। इन ट्रायंगल, क्योंकि अब इसके आगे तो हम कुछ कर नहीं सकते ना, एच को ये ऐसे ऐसे निकल नहीं सकती, तो सबसे पहले हम दूसरे ट्रायंगल में भी देख लेते हैं भाई वहां क्या प्रतिक्रिया हो रही है, वहां क्या काम हो रहा है। अब हम देख लेंगे in triangle A B D, ठीक है। अब बड़ा वाला ट्रायंगल ले लेंगे in triangle A B D, ठीक है। उसमें देखो एंगल कितना है नाइनटी माइनस एक्स, तो यहाँ पर लिखेंगे हम tan ninety minus x is equal to, देखो ये अपोजिट अपॉन एडजेसेंट तो हमको पता है। देखो अब इसके अपोजिट में भी सेम है, ए बी है अपॉन बेस कितना है इसका बी डी, तो सबसे पहले लिखेंगे हम A B upon B D. अब देखो टेन नाइनटी माइनस एक्स तो वैसे ही लिखेंगे हम यहाँ पर टेन नाइनटी माइनस एक्स। अब ए बी कितना है देखो, ए बी हमारा एच ही है, बी डी कितना है नौ मीटर है, तो यहाँ पर लिखेंगे हम एच अपॉन नाइन मीटर, ठीक है। अब देखो मैंने टेन नाइनटी माइनस एक्स बताया था आपको इनके बीच में क्या रिलेशन होता है। टेन नाइनटी माइनस एक्स होता है हमारा कॉट एक्स, तो यहाँ से हो जाएगा tan cot x, cot x equal to tan ninety minus x, ये यूजिंग ही लिख देता हूं मैं यहाँ पर, ठीक है, ताकि आपके लिए सरल हो जाए। ये हमने यूज किया तो हमारा यहाँ पर कॉट एक्स कितना हो जाएगा एच अपॉन नाइन, यानी कि ये हो गई इक्वेशन टू। देखो अब हमारी इक्वेशन वन भी आई, इक्वेशन टू भी आई। अब हम क्या करेंगे, दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। Multiply equation one and equation two, ठीक हो गया। अब टेन एक्स को हम टेन एक्स को हम कॉट एक्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे और एच अपॉन फोर को हम अपने ये देखो एच अपॉन फोर को हम एच अपॉन नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। ये देखो एच अपॉन फोर को एच अपॉन नाइन से, टेन एक्स को कॉट एक्स से, ठीक है। अब टेन एक्स और कॉट एक्स के बीच में एक रिलेशन होता है, cot x equal to one upon tan x होता है, या कि और यहाँ पर लिख देता हूँ चलो, because tan x is equal to one upon cot x या फिर cot x is equal to one upon tan x, ये हम, ये हमको पता है, ठीक है। तो अब इसमें से कुछ भी रख सकते, या तो टेन एक्स की जगह इतना रख दो या कॉट एक्स की जगह इतना रख दो, ठीक है। मैं टेन एक्स के tan x into one upon tan x रख रहा हूँ, ठीक है? Is equal to H into H कितना होता है? एच स्क्वायर ठीक है? और फोर फोर नाइन जा कितना होता है? थर्टी सिक्स तो टेन एक्स से टेन एक्स से कट गया। H square upon thirty six is equal to one लिख सकते हैं, नहीं लिख सकते हैं? लिख सकते हैं, बिल्कुल। तो ये हो जाएगा हमारा H square is equal to thirty six जब थर्टी सिक्स स्टार्ट आएगा, ठीक है? तो एच इक्वल टू जब अंडर रूट थर्टी सिक्स से करेंगे थर्टी सिक्स क्या होता है? Under root six into six तो यानी कि एच हमारा प्लस माइनस छह आ जाएगा, छह मीटर, ठीक है? ये देखो छह मीटर। अब मेरे को ये बताओ, किसी भी बिल्डिंग की हाइट माइनस में होगी? है? माइनस में होगी बिल्डिंग की हाइट? जब आप, जैसे आपकी पेन है, जैसे ये पेन है, अगर मैं इसकी हाइट नापूँगा, ये सेंटीमीटर कुछ भी आएगी, प्लस में ही आएगी, माइनस में तो नहीं आएगी ना। हम जब भी कुछ किसी, किसी भी चीज को नापते हैं वो माइनस में नहीं आता है, ठीक है। तो जो ये इसकी हाइट होगी H equal to six metre होगी, H equal to minus six metre नहीं होगी, ठीक है, ये नहीं होगी। तो हमारा यहाँ से आ गया हाइट ऑफ टावर, ठीक है, हाइट ऑफ टावर क्या आ गया हमारा यहाँ से छह मीटर। तो देखो हमको क्या प्रूफ करना था, छह मीटर ही प्रूफ करना था, तो हमने प्रूफ कर दिया। लास्ट में लिख लेंगे हैंस प्रूफ, हैंस प्रूफ, ठीक है। तो देखो हमको प्रूफ करना था, ये देखो हाइट ऑफ टावर छह मीटर प्रूफ करनी थी, हमने प्रूफ कर दिया, ठीक है। तो ये बड़ी आसानी से हमारे क्वेश्चन सॉल्व हो गए। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको एक समझ में आया होगा, ठीक है बच्चा लोग। अगर कोई भी दिक्कत है किसी भी बालक को तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकता है, हम उनका जवाब पक्का से पक्का देंगे, ठीक हो गया। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ठीक हो गया। और सब्सक्राइब वाले बटन को जोर से दबा दीजिए, ठीक हो गया, ठीक है, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आए, इसलिए सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। बहुत सारी अलग अलग टॉपिक पे वीडियोस आने वाली हैं, ठीक है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दो गज की दूरी, मास्क है जरूरी, अपना ध्यान रखिए, अपने घर वालों का ध्यान रखिए, आसपास साफ सफाई बनाए रखें, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching. Please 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 share, like and subscribe करिए चैनल को। धन्यवाद।